तो फिर से हम आ चुके थे Unmatched Powerhouse Just Want To Farm episode thirteen के साथ। तो वीडियो के स्टार्टिंग पे हमें दिखाया था कि एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है और हमें तभी दिखाया जाता है कि ईकुंगू और ईकुंगू के फादर को जहाँ पे वही एक्सप्लोजन देख रहा होता है। ये देख के ईकुंगू के फादर कहता है कि देख के ऐसा लग रहा है कि दायो हाइजुन का ट्रेजर मिल गया है
और सभी पावरफुल वॉरियर का नजर दायो हाइजुन के ट्रेजर के ऊपर है। मुझे लगता है बहुत भयंकर युद्ध होने वाला है। और इधर हमें यिकुंगू को दिखाया जाता है जो कह रहा होता है कि मुझे नहीं पता मास्टर ने मुझे टास्क दिया है वो कैसे कंप्लीट करूं। तभी हमें दिखाया जाता है कि थर्ड प्रिंसेस और उसके साथ साथ उसका आंट आ जाता है और वो आके यिकुंगू के फादर को कहता है कि मैं आपसे मदद मांगता हूँ मास्टर से मिलने के लिए। ये सुन के यिकुंगू के फादर कहते हैं कि हाँ थर्ड प्रिंसेस आपको तो मिला सकता हूँ सीनियर से, बट आपको थोड़ा केयरफुल रहना होगा। यिकुंगू के फादर की ये बातें सुन के थर्ड प्रिंसेस मनी मन में सोचता है कि अगर सीनियर का मदद मिल जाए तो ये दायो हाइजुन का ट्रेजर कुछ भी नहीं। और हम देखते हैं कि अचानक से थर्ड प्रिंसेस के मुंह से खून निकलने लगता है और हम देखते हैं कोई अचानक से पीछे से थर्ड प्रिंसेस को अटैक कर दिया होता है। और ये देख के थर्ड प्रिंसेस कह रहा होता है कि कितना अनफॉर्चुनेट है, अगर हम लोग उसको अटैक करते हैं तो कोई भी उसके लिए कोई नुकसान नहीं होने वाला। ये देख के क्योंकि फादर कहता है कि हम सीनियर से मदद नहीं मांग सकते, जब सीनियर यहाँ पे आएंगे तो हम ये नहीं कह सकते कि हम छोटे से ट्रेजर के लिए फाइटिंग कर रहे थे। और हमें फाइनली वो इंसान को दिखाया था जो सभी को अटैक किया था, वो होता है ब्लैक क्लाउड सेट का लीडर हुनसाओ। फिर वो बुड्ढा कहता है कि मैं हुनसा हूँ ब्लैक क्लाउड सेट से, मैं यहाँ पे आया हूँ दायो हाइजुन का ट्रेजर लेने के लिए, तो तुम मुझे वो ट्रेजर सीधा सीधा दे देते हो तो तुम मरने से बच सकते हो।
और इसको देख के थर्ड प्रिंसेस का आंट कहता है कि तो ये है ब्लैक क्लाउड सेट का लीडर। तो ये सुन के थर्ड प्रिंसेस कहता है कि ये सेनहू कॉन्टिनेंट का सेंटर एरिया का मास्टर है। उस सभी की ये बातें सुन के ईकुंग के फादर मनी मन में कहते हैं कि सेंटर एरिया, हाँ तो क्या हुआ। ईकुंग के father black cloud sect leader को कहता है कि मुझे ऑर्डर मिला है कि दायो हाइजुन का ट्रेजर रिसीव करने के लिए और मैं कभी भी पीछे नहीं हट सकता।
ये क्योंकि फादर कहता है कि मुझे माफ़ करना, मेरे मास्टर जो बहुत ही किस्मत वाला और बहुत ही अनगिनत क्षमता से भरा हुआ है, वो मुझे ऑर्डर दिया है ये ट्रेजर हासिल करने के लिए, और मैं अगर ये ट्रेजर नहीं ले जाता हूँ तो मास्टर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएंगे और अगर आप सीनियर भी हुए तो आप भी मौत से भाग नहीं सकते। ये बातें सुन के ब्लैक क्लाउड सेट का लीडर कहता है कि मास्टर वो कौन है, उसको बुलाओ, मैं उसे देखना चाहता हूँ। ये बातें सुन के ईकुंग के फादर कहते हैं कि आप क्या सोचते हो, ये दायो हाइजुन का छोटा सा ट्रेजर के लिए मास्टर पर्सनली यहाँ पे आएगा? मास्टर अपना काम कर रहा है और ये जो मैटर है ऑलरेडी मास्टर के कंट्रोल में है। ये क्योंकि फादर की ये बातें सुन के ब्लैक क्लाउड सेट का लीडर थोड़ी टाइम के लिए बहुत ज्यादा डर जाता है
और वो इधर उधर देखने लगता है।
और ब्लैक क्लाउड सेट का लीडर यहाँ वहाँ देखता है, वो किसी को नहीं मिलता है और ये देख के वो कहता है कि क्या मुझे तीन साल के बच्चे समझ के रखा है और मुझे बुद्धू बनाने का कोशिश कर रहा है।
और फिर
वो गुस्सा करते हुए अचानक से बहुत ही पावरफुल फ्लेम अटैक करता है और वो कहता है कि सब मरो। और ये अटैक देखे ये के फादर कहते हैं कि सब एक साथ आ जाओ और वो अचानक से वो दोनों स्पिरिचुअल वेपन अपना रिलीज कर देता है और सभी मिलकर अपना स्पिरिचुअल एनर्जी देने लगता है और अटैक करने के लिए। ब्लैक क्लाउड सेट लीडर का फ्लेम अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल रहता है कि उस सभी ने जो स्पिरिचुअल बैरियर क्रिएट किया था उस बैरियर को तोड़ते हुए उस सभी को बहुत ज़्यादा घायल कर देता है।
और तभी हमें दिखाया था कि वही दोनों लड़के के जो चेन फैन से मिला था वो दोनों की एंट्री होता है।
हमें ब्लैक क्लाउड सेट के सीनियर सिस्टर को दिखाया था जो कहता है कि ये मास्टर का स्पिरिचुअल पावर है और देख के ऐसा लग रहा है कि फाइट बहुत जल्दी शुरू हो गया है।
और
और इधर हमें दाइसान को दिखाया जाता है और जो रो रहा होता है और वो मनी मन में सोचता है कि मास्टर मुझे कैसे छोड़ के जा सकता है, क्या मैं मास्टर का बोझ उठाने के लिए काबिल नहीं हूँ।
और
तभी सीन सीट होता है क्यूनियन के फादर को दिखाया जाता है जो बहुत ही जख्मी हालत में होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि ब्रदर या क्या मास्टर ने हमें छोड़ दिया है। और तभी हमें यूकिंग के फादर को दिखाया जाता है जो मनी मन में सोच रहा होता है कि मास्टर ने हमें जो मिशन दिया था क्या वो कंप्लीट हो पाएगा। और वो सभी एक साथ सोचने लगता है क्या मास्टर ने हमारा साथ छोड़ दिया। और तभी दाइसान आता है और वो सभी से कहता है कि तुमने तुम्हारा जो मास्टर का नाम बताया वो क्या चेन फैन था। और दाइसान को यहाँ पे देख के वो सभी बहुत ज्यादा चौंक जाता है। दाइसान को बोलते हुए देख के वो छोटी सी लड़की कहता है क्या तुम बोल भी सकते हो। अचानक से इकिंग को कहता है कि हाँ हमारा मास्टर का नाम चेन फैन है, पर आप क्यों पूछ रहे हो।
और तभी ब्लैक सेक लीडर ऊपर से कहता है कि ऐसा लगता है कि तुम्हारा मास्टर अभी भी ट्रिक कर रहा है।
और वो छोटी सी लड़की ब्लैक क्लाउड सेट लीडर को देख के कहते हैं कि मास्टर मास्टर हम यहाँ पे हैं।
और
तभी दाइसान को दिखाया जाता है जो एक डेविल हंसी हंसता है और वो कहता है कि मैं समझ गया मैं समझ गया।
और
तभी दाइसान अपना स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज करने लगता है और जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। और ये देख के उस छोटी सी लड़की का सीनियर सिस्टर कहता है कि ये अच्छा नहीं हो रहा है और उस छोटी सी लड़की को लेके वहां से दूर भाग जाता है।
और
तभी दाइसान के शरीर से एक बहुत ही powerful spiritual giant body release होता है और दाइसान कह रहा था कि मैं देख सकता हूँ, अब मैं सब कुछ समझ गया। और इधर हमें दिखाया कि यूकिंग के यूकिंग के फादर क्यूनियन क्यूनियन के father third princess third princess के आंट सभी चौंक जाता है इसे ये सब पावर देख के। दाइसन का पावर देख के वो सभी बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं और वो कहता है कि हम लोग मिशन को कंप्लीट नहीं कर पाया, इसलिए क्या मास्टर ने इसको भेजा है इस टास्क को कंप्लीट करने के लिए। ये सब देख के यूकिंग कहता है कि इसका मतलब हमें और युद्ध करने की जरूरत नहीं है और ये युद्ध खत्म हो गया।
हमें दिखाया था कि अचानक से दाउसन आसमान में उड़ जाता है और ये देखे किसी को कुछ भी समझ में नहीं आता।
और इधर हमें दाउसान को दिखाया था जो ब्लैक क्लाउड सेक लीडर को अटैक करने जाता है और वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो चिल्लाते हुए कहता है कि तेरा हिम्मत कैसे हुआ मास्टर को कोई भी रेस्पेक्ट नहीं दिखाने। दाउसान को अटैक करते देख वो ब्लैक क्लाउड सेक लीडर बहुत ज्यादा घबरा जाता है और वो मनी मन में कहते हैं कि क्या एम्परर वू। और तभी हमें दिखाया था कि दाउसान का spiritual giant body black cloud sect leader को अटैक कर दिया होता है और बूम होता है और धड़ाम से आके ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर नीचे गिरता है। और इतना पावरफुल अटैक देख के वो सभी बहुत ही ज्यादा हक्का बक्का रह जाता है। और इधर हमें दाइसान को दिखाया जाता है जो बहुत ही खतरनाक ऑरा और बहुत ही खतरनाक पावरफुल जायंट बॉडी के साथ खड़ा रहता है एकदम बैडेस अंदाज में। और इधर हमें ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर को दिखाया जाता है जो दाइसान के अटैक की वजह से बहुत ही हालत खराब हो गया होता है और वो मनी मन में सोच रहा होता है कि मास्टर के बारे में जो बताया था ये एकदम सच। इधर हमें वो सभी लोगों को दिखाया था जहाँ पे ईकिंग उसके फादर को कह रहा होता है कि मास्टर ने हमारे लिए बैकअप भेजा था, ऐसा लगता है कि मास्टर ने हमें नहीं छोड़ा। इधर ईकिंग के फादर रोते हुए कहता है कि ज़रूर हम वो लोग नहीं है जो मास्टर वैसे ही हमें छोड़ देंगे। और इधर हमें थर्ड प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर को हालात को देख के बहुत ही ज़्यादा घबराया होता है और वो मनी मन में सोच रहा होता है कि हमने पहले ही सिचुएशन को पढ़ लिया था, नहीं तो अगर नहीं पढ़ते तो हमारा भी हालात इसके जैसा ही होता। और इधर हमें ब्लैक क्लाउड सेक्ट के सीनियर सिस्टर को दिखाया था जो चेनफेन के बारे में सोचते हुए मनी मन में कहते कि क्या वो हर्मिट इमोर्टल था। तभी वो छोटी सी लड़की मास्टर मास्टर कहते हुए आगे जाने लगता है और ये देखिए उसका सीनियर सिस्टर चिल्लाती हुए कहते कि फैंगलिंग तुम आगे नहीं जा सकते। और हमें दिखाया था कि जब छोटी सी लड़की आगे जा रहा होता है और तभी ऊपर दाइसन का पैर रहता है, अचानक से वो लड़की उसके मास्टर के सामने आके कहते कि प्लीज हमारे मास्टर को मत मारो, हमारे मास्टर की जान बचती। और उस छोटी सी लड़की को सामने देख के दाइसन बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो दांत खींचते हुए कहते हैं कि तुम।
और तभी दाइसन बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है और वो मन ही मन में कहता है कि अरे रुको, क्या मास्टर इस छोटी सी लड़की को पसंद करता है और या फिर मास्टर यहाँ पे मुझे भेजा इन लोगों को बचाने के लिए और फैनलिंग के मास्टर को ना मारने के लिए। इधर दाइसन को रुका हुआ देखकर वो छोटी सी लड़की और क्लाउड सेक्ट लीडर को बहुत ही ज़्यादा चौंक जाते हैं और वो कह मनी मन में कहते कि वो कुछ कर क्यों नहीं रहा।
और इधर हमें दाइसन के शरीर के अंदर उस बुड्ढे को दिखाया जाता है जो कह रहा होता है कि सेट, ये बीस्ट का शरीर मेरे पावर को हैंडल नहीं कर पा रहा है, ये पावर लीक हो रहा है। और तभी दाइसन का स्पिरिचुअल बीस्ट बॉडी स्विंग करता हुआ गायब हो जाता है और दाइसन अपने असली फॉर्म में आ जाता है। ये देखिए वो छोटी सी लड़की बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाती है, उसको कुछ भी समझ में नहीं आता है। और इधर हमें दाइसन को दिखाते है उसका पसीना आ रहा होता है और उसके अंदर वो बुड्ढा कहता है कि सब कुछ खत्म हो गया, अरे सब कुछ खत्म हो गया, मेरा पावर लीक हो रहा है, अब मैं उस सभी का ओपोनेंट नहीं हूँ। और तभी ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर और वो छोटी सी लड़की दाइसन के सामने घुटने टेक देता है। वो छोटी सी लड़की कहता है कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मास्टर का जान बचने के लिए। और उस सभी को घुटने टेकते हुए दाइसन अपने एटीट्यूड में आ जाता है और वो कहता है कि थू, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम लोग घुटने टेको और मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। और इधर हमें दाइसन के सर के अंदर उस बुड्ढे को दिखाया जाता है, उसका हालत बहुत ही खराब होता है और वो मनी मन में कहते हैं कि फॉर्चुनेटली ये बुढ़ा मेरा शरीर को नहीं देखा कि मैं कितना घायल हूँ, वो अगर देखता तो मेरा आज ही मेरा खत्म हो जाता। हमें एक उनके फादर को दिखाया जाता है जो दाइसन के सामने आके कहते हैं कि thank you senior हमारा जान बचाने के लिए, अब हम आपको कैसे बुलाए। ये सुनकर दाइसन कहता है कि मेरा नाम दाइसन है और मैं मास्टर का मोंट हूँ और मास्टर ने तुम्हें क्या ऑर्डर दिया है। ये सुन के एक फादर कहता है कि मास्टर ने हमें बताया था कि दायो हाइजन का ट्रेजर हासिल करने के लिए। ये सुन के दाइसन कहता है कि अगर ऐसी बात है तो जल्दी से जो आइटम है वो लो और मास्टर के पास। सीन शिफ्ट होता है ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर को दिखाया जाता है और उसके साथ साथ उसके डिसाइपल को दिखाया जाता है, जहाँ पे उसके एक डिसाइपल कह रहा होता है कि मास्टर क्या आप ठीक है।
चलो।
ये सुन के एक ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर कहता है कि हाँ मैं ठीक। मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि बू एम्परर के अंदर इतना पावरफुल मोड रहता है और मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता कि उस मोड का जो मास्टर है वो कितना पावरफुल होगा।
और तभी अचानक से ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर उस छोटी सी लड़की को कहते कि हाँ फैंगलिन तुम मास्टर के मोंट पे चढ़ के क्या कर रहे थे। ये सुन के वो छोटी सी लड़की कहते कि ये बात ऐसी है कि, और तभी दिखाया था कि कुछ समय बीत जाता है उसको बताने में और पूरा दो घंटा बीत जाता है उसको समझने में।
तभी हमें दिखा था कि ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसके मुंह से खून आने लगता है और तभी वो उस छोटी सी लड़की के सीनियर सिस्टर की तरफ उंगली करते हुए कहता है कि तुम मूर्ख, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई है मास्टर की माउंट को लेने की? हमारे हजार सालों का ब्लैक क्लाउड सेक्ट आज खत्म होने वाला है तुम्हारे वजह से। और इधर हमें दिखाया था कि ब्लैक क्लाउड सेक्ट लीडर का हालात बहुत ही ज़्यादा खराब हो जाता है और वो चिल्ला रहा होता है कि सब कुछ खत्म हो गया, हमारा सब कुछ खत्म हो गया। सीन शिफ्ट होता है, हमें चेनफेन को दिखाया था जो हैचू करता है।
फिर चेनफेन कहता है कि सेनू कॉन्टिनेंट के अंदर सब कुछ सही है पर मॉर्टल के लिए सब कुछ अनफेयर है, मुझे एक मून मिला था वो भी चला गया।
फिर अचानक से चेनफेन थोड़ा सीरियस हो जाता है और वो कहता है कि अब जो भी हो मैं कल्टीवेट नहीं कर सकता, तो मुझे कुछ और रास्ता ढूंढना होगा। और यहीं पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस तरह का वीडियो पाने के लिए। और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, जो लोग इस तरह का वीडियो देखने में इंटरेस्टेड है उसको शेयर कर देना। और आपके पास कोई भी ओपिनियन है या फिर कोई भी कमेंट वगैरह पर्सनल कमेंट वगैरह करना चाहते हो तो वीडियो डिस्क्रिप्शन को इस इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा मेरा, तो जाके इंस्टाग्राम पे कमेंट वगैरह फॉलो वगैरह जो भी करना है कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।